स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 Study पर इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रकास के परावरतन के पार्ट थर्ड के बारे में इससे पहले मैंने दो पार्ट अल्रेडी अपलोड किया हुआ है तो आप उसे देख सकते हैं जिसमें मैंने प्रकास के परावरतन के बारे में या फिर इससे रिलेटेड जितने भी पॉइंट से प्रतिविम वगारा सारा पढ़ा रखा है तो उसके आगे जो भी टॉपिक बसते हैं हम लोग इसमें कवर करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखें आज का हमारा टॉपिक है संतल अळरपन द्वारा प्रतिविम का बनना संतल अभी परतिविम कैसे बनता है दरकी पीछली वीडियो वे मैंने थोड़ा सा डेकर आट है तबोख़ए और इस पर याधी प्रकास की किरन आ रही है तो क्या होता है लोट जाती है और मैंने बताया थे प्रतविंग बनने के लिए कितने किरन की जरुदा होती है हमेशा और हमेशा कम से कम दो maximum चाहे जितने हो सके तो एक तो यह हूआ जो रिफलेक्ट हो करके चला गया और एक लंब कालपनिक रूप से पीछे की और खीचेंगे और यहां पर मिलाएंगे तो देखें यहां पर लाइट सोर्स था और यहां पर इसका इमेज बना ठीक है तो समतल दर्पन द्वारा केसी भी वस्तू का कैसा प्रतिविम हमेशा कालपनिक प्रतिविम बनेगा याद रखिएगा ठ देखते हुएगा कि आपका प्रतिविम उतना नजदिक बनता होगा और जितना आयना से दूर जाईएगा उतना दूर आपका प्रतिविम बनेगा ठीक है देखें कंपटिशन के पूछा जाता है कि यदि कोई वस्तू समतल दर्पन की ओर एक्स कीलो मीटर प्रतिगंटे के रफ्तार से आ रही है ठीक है तो उसका प्रतिविम कितने किलो मीटर प्रतिगंटा के रफ्तार साएगा तो देखें यहां पर उसका दो गुना हो जाएगा अगर आप दर्पन की ओर माल लेते हैं कि 5 किलो मीटर प्रतिगंटा के रफ्तार से दोर रहे है ठीक है तो दर्पन से जो प्रतिवियम बनता है उसके क्या करेक्टर है हम लोग आगे डिसकस करते हैं देखें ये पॉइंट क्या रिखेंगा सम्तल धर्पन में क्या होते है वस्तु दूरी और प्रतिवियम दूरी क्या होता है हमेशा एकवल होता है चलिए देखें सम्तल धर्पन क्या होता है सम प्रतिविम काकर वस्तु क्याकर के बराबर होता है याद रखेगा प्रतिविम काकर जो होता है वह वस्तु क्याकर के बराबर होता है नेक्स्ट है प्रतिविम वस्तु के पिक्षा हमेशा कैसा बनता है सीधा बनता है याद रखिएगा ठीक है लेकिन क्या होता है वह लेटरल उल्टा होता है, प्रतिविम जो होता है लेटरल का मतलब क्या होता है? पारस्विक पारस्विक रूप से उल्टा होता है अब हम उमasıद करते हैं कि ये पारस्विक वरड भी आफ просто time सुझ तो देखिए पारस्विक का मतलब कुछ इस तरीच साब समझे कि जब आप आईना के सामने खरे होते हैं तो आप जब दाहिना हाथ उठाएंगे तो आईना में जब का प्रतिविम बन रहा है वो आपका बाया हाथ उठाएगा देखे प्रतिविम तो सीधा ही होगा सीधा कहने का मतलब क्या कि आपका सर उपर है तो प्रतिविम में भी आपका सर उपर ही रहेगा पैर नीचे रहेगा लेकिन प्रतिविक रूप से उल्टा होगा ठीक है यदि आप बाया हाथ उठाएंगे तो प्रतिविम में दाया हाथ उठाएगा और यदि आप दाया हाथ उठाते हैं तो प्रतिविम में बाया हाथ तो यह points हैं उमिद करते हैं कि समझ में आ गया होगा झाल झाल